जी ना स्रेन एक वक्षफे के बाद हमां भी खिद्मत में दुबारा हाजर हैं जैसा के आप को हमने प्रोग्राम के शुरू में भी बताया के हमारा फॉरमट वायड प्रोग्राम में कुछ होड था लेकिन इन हाथा की वज़ाद की वज़ा से हमारा दिल जो था वो बहुत खुन के आंसु रो रहा था और अब जो है वह आप तक भी पहुंचाएं और मीडिया बाकी चुके खामोश बैठा है तो हिदाय टीवी हमेशा इसमें आगे होता है और हिदाय टीवी का यह फर्ज अपना समझता है कि कि उचरावें इनवार मस्तक्बिल जो हमारा उसकी फादय कर ना इसकी कि हमारा मकसद है उनको भी इची तरबिया देना हमारा मकसद है इनको भी जो है मौहमद baixo अलि ौहमौत की सही बताय हुए रास्टे पर जो चलने का लिए नम के अनदर एक काई या जाता है और इंके नाम है सेयद मुफीद हैदर जैदी और अली भाई आपको बताएंगे कि इनकी उमर क्या है और ये किन के शागित हैं बिलकुन बहुत शुक्रिया और नाजिन जैसे कि अभी सेहर ने बात किया मैं इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाओंगा कि मुफीद हैदर जैदी का हम आपक तिनाएंगे मगर हमने अपने फ्यूचर के ओपर अपने मुस्तक्बिल के ओपर नजरें गाल कर रखनी है क्योंकि किसी भी कौम का मुस्तक्बिल उसके नौजवान हुआ करते हैं और उनकी तर्वियत का सिलसला वो तमाम मामलात जो है वो अपनी जगा पर उसको पूरी एह प्रवियत हासल रहेगी तो आज हम आपको एक ऐसी शक्सियत से मिलवाने जा रहे हैं जो कि जब सिर्फ छे साल के थे जब से उन्होंने जो है वो मंद्खबत खानी और नौहा खानी और मसियर खानी शुरू की और उस्ताज से सिपते जाफर जैदी साब के सब से कम उमर शा अजितरी हैं मैं चाहूँ को थोड़ा अलहम दोल्ला हम सब ठीक हैं और आपकी भी खैरियत खुदा से नेक मतलूब है हम चाहते हैं कि थोड़ा सा आपका जो है वो तारुफ आपकी ही जबान से हो जाए कि आप बताईए कि आपको ये शौख किस तरह से पैदा हुआ और किस तरह से आप ने जो है वो शागिर्दी इख्तियार की अस्ताज से सिपते जाफर जैदी साहब की अश्ताद का जिस आपका जो और वाद पी जनदते हैं यह होंगे इंशाली लोगें अश्डाद में बजी शुख उपाया और उन्हों नहीं मेरे अधर शौप पैदे किया हम लोग मतलब कहीं भी मजह साजा होती थी तो फिस पहले लोग मुझसे श्टाट करवाते थे तो बिल्कुल उन्होंने आपकी जो है वो तर्वियत की तो हम चाहेंगे कि कुछ किलाम में से कुछ जो है वो आज हम हमारे नाजरीन के लिए हदिया हो जाए अस्ताद का ये कलाम जा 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 बिसमिल्ला है इसे अबादत का वह रंजाब हुआ जाए इसे एदादत का वह रंजा जाब हुआ लाम वो लाम के इसलाम से इसलाम वो लाम लाम वो लाम के इसलाम से इसलाम हुबा ये वे से याबर हुबे मुश्किल में हरक बंदे की ये से याबर हुए मुश्किल में हरक बंदे की सद्क इसलाम के क्या खुब सब्सक्राइब लाम वो लाम वो लाम सब्सक्राइब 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 बहुत खूब कलाम वो आपने पेश किया उस्ताद का और हम MCR से गुजारिश करेंगे यह कलाम हम और सुनेंगे मुश्किल अधर जादी से तो जब यह कलाम पढ़ें तो थोड़ा सा अवास को बैलन्स किया जाए क्योंकि आवास साही नहीं जा रही है थोड़ा से एको वगरा जो हो खोल दी जाए तो मुफित अधर जादी हम बेटा आपसे गुजारिश करेंगे कि एक कलाम कोई और अपनी मर्जी से आख बहुत खुब्सूरत सा उस्ताद की ही लहन में उस्ताद के लहजे में एक और कलाम जो है वो पेश फर्माएं पेश फर्माएं एक बहुत खुब्सूरत कलाम जो है जो मैं आपके समुझे में पेश पर आख जब इस पर लाग लाग लिजी बटा जब तेरे सजाई ते समंदर नगराए जब तेरे सजाई ते समंदर नगराए जब तेरे जब तेरे जब देरे के बराबर नगराए इस वासिते गाजी का लंग नस्द किया है इस वासिते गाजी का लंग नस्द किया है तुरी अडियो कम कर दें अडियो इस वासिते गाजी का लंग नस्द किया है सुमिल इस दुनिया को मेरा घर नस्द किया है सुमिल इस वासिते गाजी का लंग नस्द किया है वो बाकैदा शागिर्द ने अचा एब्जॉब भी पूरा किया है पर कहीं थोड़ा सा भी जोल नहीं है एक एक आखरी हम आपसे फरमाईश करेंगे कि जो आपका बिल्कु ताज़त तरीन कलाम हो मुहमद आले मुहमद आले मुहमद आले मुहमद की बारगाव में वो अगर उसके चंद अशार पेश हो जाएं तो बहुती लुट्फ जो है मैंने जोड़ी जिसके आपकी रिकॉर्डिंग कराई है और आपके समाधे कुम करबला में में रिकॉर्डिंग कराई है हर एक काम खुदा सा हर एक काम खुदा का हुसेन जानते है हर एक काम खुदा का हुसेन जानते है खुदा का खुद ही है कहना हुसेन जानते है बहुत खुदा बनाया जाता है बेटी को के सहा सोना ये माइदा ये परीना हुसेन जानते है हुसेन जानते है हवा का काम खुदा को हुसेन जानते है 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 हुसेन जानते मिलास के आखे यदी जुवे नहीं जुराइब मिलास के आखे के उसके बाप का शच्च्राइब हुसेन जाओ जुवान आलास के जुवान पे लग्ध कहे जाओ या हुसेन हुसेन मागर है हाल जो दिल का हुसेन जाओ सुवान आलास के अर्मकता बड़ा चरफ है के सारे जमान वाल सुहें मुझे भी शाइर बोला हुसेन जान के से अल्लाहुमा सुल्याला मुहमद वाल मुहमद वाज्जिल फरजाओं नाजरें आप सुन रहे तो सजित मुफीद हदर जाइदी साब को बहुत मुश्कूर है ममनून है कि बेटा आपने अपने टाइम दिया हो जो तरी लाखों करोन दौाएं जो है वो मौनियन के दिल से आप के लिए निकल लई होंगी उससे कहीं जादा आपके वालिद सलीम हैदर जादी और आपकी वालदा के लिए निकल लई होंगी कि उन्हों ने ऐसी ऑलाद को तरवियत किया और हम अपने जो रोल मौडल्स हैं अपने जो होनوار नوجवान नसल है जो हमारा मुस्तखबिल है हम उसको जो हो कोशिश करेंगे के पेश करते रहें कि एक ऐसी ये सलसला ऐसा है जो नसलिन बादा नसलिन जो है वो नसलों में जो है वो एक के बादे एक दूसरे को ये मक्तब ट्रांसफर होता है मुफिद हैदर जैदी हमारी एक फ्यूचर है और हमारे मुस्तखबिल का जै वो एक चमकता वसितारा है बहुत शुक्र गुजारें बीटा आपने अपना कीमती वक्त दिया जजा कर ला जजा कर ला आपको बहुत मज़ीद तरक्य और कामयाबी दे कॉलर को कॉलर को शामिल करेंगे असलाम अलेकूम वरहमत अल्लाह वालेकुम सलाम जी वालेकुम सलाम वालेकुम सलाम जी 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 वालेकुम सलाम के नामस्तक्विल की जो बन्यादें उनको तामीर कर सकते हैं अब मौसलि इंसानियत अब आप लोग डिसकासर कर रहे थे साथी अरब के बारे में यह सारा कुछ तो जो उन्होंने इंकलाब लाया क्या उसमें कोई तशद्द नजर आता है बिल्कुल नहीं चानून बना है जो खुदाई कानून के मतनाज़ी हो सिर्फ अपने आप को सूट करने के लिए जितना बड़ा उन्होंने इंकलाब लाया था उसकी बन्याद क्या थी तशद्द पर थी या महबद के उपर ती पेगंबर आमर रहमतुलालमीन ने क्या कोई ऐसा कानून नाफिज किया जो जो ज किया और उनके साथ भी अच्छा सुलू किया जिन्होंने आपको लोहान किया जिन्होंने आपके उपर हमला करने और आपके उपर जो मनास्कीन थे और जो जो लोग क्रेश के लोग थे वो हाए दिन कोई नो कोई आपके खलास साच से करते थे आपके उपर हमले करते थे मद ती हर वक्त कोई नो कोई फितना वो खड़ा करते थे तीन बड़े हमले मदिना के उपर किये गे कुरहिश की तरफ से हर वक्त जो है वो हमले का खत्रा रहता था लेकिन आप ने आपकी जिन्दी में मतलब आप देखे के ना किसी का को तनकीद करने का हाथ कुनों ने चीना ना किसी की जिबान बंदी ही ना कोई तशद्द किया कोई एक वाक्या उनकी जिन्दी में नजर में आता कि किसी के साथ आपने तशद्द किया हो इतना बड़ा इनकला तरीक कर लाया हाज जो हम लोग डिसकस कर रहे हैं तो हम लोग जो है आप सुदी अरब है उनकी हुक्त हु जो मातलब इंसानिया से बहुत दूर हsemb mercury से बहुत दूर हैं। हलो जी जी बहुत अच्छी बात किया है है हलो एक मैसीज देना चाहती हूं प्लीज जी बताईए है उसको छोड़ के हम किसी और हस्ती को पकड़ेंगे और फिर आपस में इस्तिलाफ होंगे उस साथी अरब के उपर हमला करने की कोई मस्लमान सोच मिंगे नहीं सकता उस उन उन दियार्तों पर कोई मिसलमान जिसे नभी गृंभी ऑन्य बेंगे मसलमन जियुए वह एक जिसम की मानिद है एक शाव्य जिसम के जिसम के आप श्यूंके पूरे जिसम को दर्द होता है तो आप ale जो इस तार्माशित बनाया वहां तो कहीं बगार नहीं नज़र आता, कहीं फसाद नहीं नज़र आता लेकिन आज क्यूं विगार रहा है, क्यूं फसाद है कि हम लोग बटे हुए हैं, हम एक दूसरे को नीचा दिखाने के कोशिश कर रहे हैं लेकिन असल चीज़ की तरफ नहीं जाते हम लोग बिल्कों सही का आपने बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल की और बहुत अच्छी गुफ्टगू की और एक और फिर हम ब्रेक पे जाएंगे असलाम अलेकूम और रहमत अल्लाह असलाम अलेकूम मुसेवी शाहाप का तु अपने अर्शे के बाद आप लोगों से बात कोने का मौका मिल रहा है मैं बात नहीं तो करना चाहरा था लेकिन ये के अभी कुछ जेर पहले एक बच्छी में इस कदर खुफूलत तरीके से आपको कुछ सुनाया कि उसका लहन भी बहुत अच्छा था उसके तर्स भी बहु कभी कभी आजाया जाए तो मैं आपको अधरत अरी की शान में घालिब का लेहरा था था जान जाता हूं लहन के साथ में इस उम्मीद के साथ में खुदा से दौा करके कि आपके कानों में किशी किसम का कुछ दर्द नहों पर दा रहा है तो मैं पेश करता हूं आपका वो एक मैं पहला बतादने को पहला देशियर है वो हजीत अकुछ सी की शायरी है तच्छी है और यह है कि हजीत अकुछ सी एक जिके कुंतो कंजम मख़िया मैं चुप वख दाना था वाहब दो अनुरफ मैंने चाहा कि मैं पैचाने जाओं तो पहला शेर जो है वो दिल्कु यही चीज है सिवाइस के किसमें लफ खुसन और माचूब पैदा किया है वो तो खुदा बंदा आजम से तालुख रहते हैं यह मैंने सिर्फ वजहातन कह दिया तो मैं प्लीज कान को अपने मैभूज रखिए रहा है देहर जुद जल्वे यक्ताईय माशूक नहीं देहर जुद जल्वे यक्ताईय माशूक नहीं हम कहां होते अगर हुसन नहोता खुद भीं निस्बटे नाम से उसकी है ये रुटबा के रहे अबदन पुष्टे फलब हम शुदे बार जमीन जाँ पना हा दिलो जाँ फैज रसाना शाहा वसिये खत मेरा सुल्व तू है बफत्वाए यक्ताईय माशूक नहीं संग रकामे बंदगी हसुरत जिबरील आमीन कौन कर सकता है मता ही ये मंदू है फुदा कौन कर सकता है मता ही ये मंदू है फुदा कौन कर सकता है आरा आईशे फिर तो से बरी देहर जुद जल्वे यक्ताईय माशूक नहीं हम कहां होते अगर हुसन नहोता खुद भी इसमानलागी बहुत भाछ भॉद खूब खूब कवश्चाओ को बहुत खूब जजाक ला तो बहुत मझा आया नाकवी साहब का ये कलाम सुने आपकी मजीद phone calls को भी शामिल करेंगे अगर आप कुछ कहना चाहते हैं कोई तफसरा करना चाहते हैं कोई बात करना चाहते हैं तो हम आपके लिए यहां पर मौजूद है जाएंगे एक चोटे से वक्षे पर